अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भुजाएं शक्ति की निशानी है, भुजाएं सहयोग की निशानी है, भुजाएं श्रेष्ठ कर्म की निशानी है। परमपिता परमात्मा के स्वर्णिम युग स्थापन करने के श्रेष्ठ कर्तव्य में हम सभी बच्चे भी उनकी भुजाएं हैं, परंतु अपने अपने सहयोग अनुसार कोई राइट भुजा है तो कोई लेफ्ट भुजा है। राइट हैंड बच्चों की क्या निशानियां हैं, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा जानेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
सब आज हम बात करेंगे 16 दिसंबर 1985 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है राइट हैंड कैसे बने। परमात्मा अपनी अनेक भुजाओं को देख रहे हैं। परमात्मा कहते हैं कि भुजाएं प्रत्यक्ष कर्म करने का आधार है। हर आत्मा अपनी भुजाओं द्वारा ही कर्म करती है। भुजाएं सहयोग की निशानी भी कही जाती। सहयोगी आत्मा को राइट हैंड कहा जाता, तो हाथ भुजा का साधन है। सब भुजाएं किस चीज़ को दर्शाती हैं, परमात्मा किन भुजाओं की बात कर रहे हैं, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा अपने बच्चों को ही भुजाएं कहते हैं।
जी।
जैसे शरीर में ये भुजाएं हैं तो कोई भी कार्य हम इन भुजाओं के आधार से कर सकते हैं।
जी।
परमात्मा निराकार है, उनका अपना शरीर ही नहीं है, तो अपने सभी बच्चों को वो भुजा के रूप में ही देखते हैं। ये मेरी भुजाएं हैं और श्रेष्ठ कार्य के निमित्त हैं, इसलिए उनको राइट हैंड भुजा कहते हैं।
जी।
जैसे इस शरीर के अंदर जो राइट हैंड भुजा है, उस राइट हैंड भुजा के द्वारा हर अच्छे से अच्छे काम किए जाते हैं।
जी।
कोई को दान करना हो, कोई भी श्रेष्ठ कार्य करना हो, तो राइट हैंड को ही प्रयोग करते हैं और शक्तिशाली इसको माना जाता है।
जी।
तो परमात्मा कहता है मेरे बच्चे सभी हैं।
लेकिन कोई हैं जो श्रेष्ठ कार्य में सदा हाजी करते हैं, आगे बढ़ते हैं, राइट हैंड बन करके रहते हैं, और कोई है जो लेफ्ट हैंड भी हैं।
जी।
हैं दोनों प्रकार के बच्चे, लेकिन परमात्मा की नई दुनिया की स्थापना के कार्य में जो सदा मददगार बन करके रहते हैं, सदा हाँ जी करते हैं, उनको परमात्मा राइट हैंड भुजा कहते हैं।
जी। परमात्मा कहते हैं कि भुजाओं को शक्ति रूप में भी दिखाया जाता है, इसलिए बाहुबल कहा जाता है। भुजाओं की और विशेषता है, भुजा अर्थात हाथ स्नेह की निशानी है, इसलिए जब भी स्नेह से मिलते हैं तो आपस में हाथ मिलाते हैं। तो सब इस नई डेफिनेशन को थोड़ा स्पष्टता से बताएं।
एक और कहते हैं ये बाहुबली है। बाहुबली माना उनमें भुजाओं में, बाहों में बहुत बल है, इसलिए उनको बाहुबली कहते हैं, शक्ति है इसके अंदर।
जी।
तो परमात्मा कहता है एक और ये शक्ति का प्रतीक है और दूसरा ये हाथ, हाथ जो हैं वो स्नेह का भी प्रतीक है।
जी।
जब हम आपस में मिलते हैं तो एक तो या तो गले मिलेंगे या हाथ से हाथ मिलाएंगे। तो परमात्मा कहता है ये भी एक स्नेह का प्रतीक है।
जी।
तो जो शक्ति और स्नेह का बैलेंस रख करके चलते हैं वो राइट हैंड भुजा बन जाते हैं।
हम्म। जी। परमात्मा कहते हैं कि इन चारों ही विशेषताओं द्वारा अपने आप को जान सकते हो कि मैं कौन सी भुजा हूँ। भुजा तो सभी हो, लेकिन राइट हैं व लेफ्ट हैं, या इन विशेषताओं से चेक करो। परमात्मा के कहते हैं कि पहली बात, बाप के हर एक श्रेष्ठ संकल्प को, बोल को कर्म में अर्थात प्रत्यक्ष जीवन में कहाँ तक लाया है। कर्म सभी के प्रत्यक्ष देखने की सहज वस्तु है। कर्म को सभी देख सकते हैं और सहज जान सकते व कर्म द्वारा अनुभव कर सकते हैं। इसलिए सब लोग भी यही कहते हैं कि कहते तो सब हैं, लेकिन करके दिखाओ। प्रत्यक्ष कर्म में देखें तब माने कि यह जो कहते हैं वह सत्य है। तो कर्म संकल्प के साथ बोल को भी प्रत्यक्ष प्रमाण के रूप में स्पष्ट करने वाला है। ऐसे राइट हैंड व राइट भुजा हर कर्म द्वारा बाप को प्रत्यक्ष कर रही है। सब ईश्वरीय प्रत्यक्षता में भुजाओं के इस योगदान को स्पष्ट करें।
परमात्मा के जो भी संकल्प हैं, जो उनके बोल हैं, अगर उनको हम किसी को बताना चाहते हैं तो कहते हैं कि कर्म करके फिर दिखाओ।
जी।
सिर्फ सोचते रहें या बोलते रहें कि ऐसा होगा ऐसा होगा, परमात्मा कहता है उसका प्रभाव नहीं पड़ता। जो संकल्प और बोल हैं आपके अंदर, या बाबा ने जो आपको कहा है, संकल्प दिया है या बोला है, वो आपके कर्म से दिखाई दे। कर्म एक ऐसा अनुभव का साधन बन जाता है कि जो किया जाता है वो दिखाई देता है लोगों को।
जी।
मान लो आज हम कहते हैं हम नया विश्व बना रहे हैं, हम एक धर्म, एक राज्य, एक भाषा वाली दुनिया की स्थापना कर रहे हैं, तो वो दुनिया तो जब आएगी तब देखा जाएगा, लेकिन वर्तमान में हम कहाँ एक मत होकर के रहते हैं, कैसे संगठन में चलते हुए इतना स्नेह सम्मान दे करके रहते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो जब हम प्रैक्टिकल कर्म में सब चीज़ें दिखाते हैं तब लोगों को हमारी कथनी का प्रभाव पड़ता है।
जी।
नहीं तो कहते कहते तो बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं, लेकिन अंदर एक है बाहर दूसरा है, या करते कुछ हैं कहते कुछ हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो हम सबको परमात्मा के सत्य ज्ञान को दुनिया के आगे प्रत्यक्ष करने के लिए श्रेष्ठ कर्म की कला सीखनी है। सिर्फ बोलना नहीं है, सोचना नहीं है, करके दिखाना है।
बिल्कुल।
अगर हम कहते हैं हम आत्मा हैं, हम कर्मेंद्रिय जीत हैं, तो कोई भी कर्म इंद्रिय मुझे धोखा न दे।
हम्म।
कर्म में अगर हम गुस्सा कर रहे हैं, कर्म हमसे गलत हो रहे हैं, परवश होकर के कर रहे हैं, तो हम कैसे कहेंगे मैं आत्मा हूँ, मैं मालिक हूँ। मालिक हैं तो मालिक के कर्म कैसे होने चाहिए वो प्रैक्टिकल दिखाई दे। परमात्मा कहते हैं जो राइट हैंड भुजाएं हैं वो सिर्फ सोचती और बोलती नहीं है, लेकिन वो करके दिखाती हैं।
जी, परमात्मा ये कहते हैं कि राइट हैंड की विशेषता है, उससे सदा शुभ और श्रेष्ठ कर्म होता है। राइट हैंड के कर्म की गति लेफ्ट से तीव्र होती है। तो ऐसे चेक करो, सदा शुभ और श्रेष्ठ कर्म तीव्र गति से हो रहे हैं। श्रेष्ठ कर्मधारी राइट हैंड है। अगर यह विशेषताएं नहीं तो स्वतः ही लेफ्ट हैंड हो गए, क्योंकि ऊंचे ते ऊंचे बाप को प्रत्यक्ष करने के निमित्त ऊंचे ते ऊंचे कर्म हैं। चाहे रूहानी दृष्टि द्वारा, चाहे अपने खुशी के रूहानियत के चेहरे द्वारा बाप को प्रत्यक्ष करते हो, यह भी कर्म ही है। तो ऐसे श्रेष्ठ कर्मधारी बने हो।
ये भी एक नए प्रकार का कर्म। परमात्मा कहता है एक है हाथों से कुछ करना और एक है आपकी दृष्टि से, आपके चेहरे से वो स्पष्ट दिखाई दे, आपके अंदर जो है वो बाहर दिखाई देना चाहिए, तो भी जैसे कर्म में आ गए।
जी।
परमात्मा कहते हैं जो राइट हैंड भुजाएं हैं वो सदा शुभ और श्रेष्ठ कार्य आगे आगे करती है और तीव्र गति से करती है।
जी।
कोई भी कार्य करना होता है तो कहते हैं ये हाथ मजबूत है। वैसे कोई लेफ्ट हैंड वाले भी होते हैं, लेकिन तीव्रता से कोई भी कार्य राइट हैंड से बहुत फास्ट किया जा सकता है।
हाँ जी। जी।
तो परमात्मा कहते हैं जो मेरे राइट हैंड बच्चे हैं तीव्र पुरुषार्थी भी हैं और हर कर्म शुभ और श्रेष्ठ करते हैं।
जी।
अगर नहीं हो रहा है तो अपने आप समझो मैं लेफ्ट हैंड हूँ, राइट हैंड नहीं हूँ। अगर परमात्मा के राइट हैंड है तो इस कार्य में, परमात्मा प्रत्यक्षता के कार्य में आपको सदा तत्पर रहना है और वो कार्य का दर्पण प्रैक्टिकल आपके कर्म हैं, और कर्म भी दृष्टि और वृत्ति से आपके चेहरे से भी दिखाई देने चाहिए कि कितने उमंग उत्साह वाली आत्माएं हैं, कैसा इनका रूहानियत से भरपूर चेहरा है, तो ये भी जैसे कर्म हो जाएगा।
जी। हम्म।
तो परमात्मा इस अलौकिक कर्म की व्याख्या कर रहे हैं। जो मेरे राइट हैंड बच्चे हैं, उनकी दृष्टि, उनका चेहरा, उनकी चलन परमात्मा को प्रत्यक्ष करने के निमित्त बन जाएगी।
जी, आगे परमात्मा कहते हैं कि भुजा अर्थात सहयोग की निशानी। तो चेक करो हर समय बाप के कर्तव्य में सहयोगी हैं, तन मन धन तीनों से सदा सहयोगी हैं, वह कभी-कभी के सहयोगी हैं। जैसे लौकिक कार्य में कोई फुल टाइम कार्य करने वाले होते हैं, कोई थोड़ा समय काम करने वाले हैं, उसमें अंतर होता है ना। तो कभी-कभी के सहयोगी जो हैं उन्हों की प्राप्ति और सदा के सहयोगी की प्राप्ति में अंतर हो जाता है। जब समय मिला, जब उमंग आया, व जब मूड बनी तब सहयोगी बने, नहीं तो सहयोगी के बदले वियोगी बन जाते हैं। बस अब राइट हैंड आत्माओं की इस विशेषता को थोड़ा स्पष्ट करें।
ये भी एक बहुत बड़ी विशेषता है कि जो राइट हैंड अपने आप को समझते हैं कि हम परमात्मा की स्थापना के कार्य में सदा सहयोगी हैं, सदा राइट हैंड हैं।
जी।
हर पल वो तैयार रहते हैं, कहीं तन की शक्ति लगानी, कहीं मन की लगानी, कहीं धन की लगानी। जो सदा ही सेवा में तन मन धन सफल करते हैं वो राइट हैंड है।
जी।
और अगर नहीं लगा रहे हैं, कभी-कभी लगा रहे हैं या समय आया तो मदद कर रहे हैं, तो परमात्मा कहता है वो राइट हैंड नहीं है। राइट हैंड तो सदा सहयोगी रहते हैं, हर समय तैयार रहते हैं कि ये परमात्मा का कार्य मेरा कार्य है, इसे मुझे संपन्न करना है।
जी।
उनको कहने की ज़रूरत नहीं है। कोई को कहना पड़े, कभी कोई समय हो, परमात्मा मिसाल दे रहे हैं, उस नौकरी में, उस धंधे में भी कोई कोई थोड़ा समय करते हैं, कोई पूरा फुल टाइम करते हैं। तो ये हम फुल टाइम समर्पित हैं, फुल टाइम इसी सेवा के लिए हैं। ये नहीं कह सकते हम चार घंटे छः घंटे वाले सेवाधारी हैं, हम निरंतर सेवा पर हैं।
हम्म।
तो परमात्मा ऐसे राइट हैंड बच्चों को कह रहे हैं, राइट हैंड माना सदा सहयोगी, तन मन धन समय जब आवश्यकता नहीं, सदा लगे हुए उस कार्य में, केवल समय आने पर मदद किया नहीं, सदा सहयोगी हैं।
जी, परमात्मा कहते हैं कि देह के संबंधों की जितनी प्रवृत्ति है उतना ही अपने देह की भी प्रवृत्ति लंबी चौड़ी है। कई बच्चे संबंध की प्रवृत्ति से परे हो गए हैं, लेकिन देह की प्रवृत्ति में समय, संकल्प, धन ईश्वरीय कार्य से ज़्यादा लगाते हैं।
अपने देह की प्रवृत्ति की गृहस्थी भी बड़ी जाल है। इस जाल से परे भी रहना, इसको कहेंगे राइट हैंड। सब राइट हैंड की एक दूसरी विशेषता परमात्मा समझा रहे हैं, इसको भी स्पष्ट करें।
ये भी बहुत गहरी विशेषता है कि परमात्मा कह रहे हैं एक तरफ तो संबंधों को तोड़ देते हैं बहुत जल्दी, संबंधों से किनारा कर लेते हैं, लेकिन ये जो देह की प्रवृत्ति है उस प्रवृत्ति को तो छोड़ दिया, उससे तो किनारा करके आ गए, लेकिन ये जो देह की प्रवृत्ति है इसको खिलाना पिलाना सुलाना, सारा टाइम इसकी संभाल करना, कई बच्चे इस प्रवृत्ति को एक गृहस्थी की तरह पाल रहे हैं, बहुत बिजी हो गए इसमें।
जी।
तो इसमें भी देखना है कि अधिक समय इसके पीछे तो नहीं जा रहा है, कुछ समय बाबा की सेवा के लिए लग रहा है कि इस गृहस्थी में ही हम लगे रहते सारा दिन।
हम्म।
ये भी कईयों की आदत बन जाती है, समर्पित हो गए या सेवा में आ गए तो हम समझते हैं हम तो परमात्मा के बच्चे बन गए।
हम्म।
परमात्मा कहता है देखना ऐसा न हो कि समर्पित होने के बाद या परमात्मा के बच्चे बनने के बाद सारा टाइम अपनी ही प्रवृत्ति में, देह की प्रवृत्ति में बिजी हो जाओ, ईश्वरीय सेवा के लिए आपके पास समय नहीं हो।
हम्म।
तो जो बच्चे इस शरीर को संभालना है लेकिन इस गृहस्थी में फंसना नहीं है, संभाल के लिए टाइम पर सोना, टाइम पर खिलाना वो ज़रूरी है, लेकिन एक गृहस्थी की तरह सारा दिन ही उस चिंतन में रहना, परमात्मा कहता है ये राइट नहीं है।
जी।
राइट हैंड बच्चे जो हैं वो संभालते हुए भी सदा परमात्मा की सेवा में तत्पर रहते हैं।
जी। परमात्मा कहते हैं कि सिर्फ ब्राह्मण बन गए, ब्रह्मा कुमार कुमारी कहने के अधिकारी बन गए, इसको सदा के सहयोगी नहीं कहेंगे, लेकिन दोनों ही प्रवृत्तियों से न्यारे और बाप के कार्य के प्यारे। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि तीसरी बात भुजा स्नेह की निशानी है। स्नेह अर्थात मिलन। जैसे देहधारी आत्माओं का देह का मिलन हाथ में हाथ मिलाना होता है, ऐसे जो राइट हैंड व राइट भुजा है उसकी निशानी है संकल्प में मिलन, बोल में मिलन और संस्कार में मिलन। वह सब इस निशानी को स्पष्ट करें।
ये मिलन भी बहुत वंडरफुल मिलन है। वो स्नेही आत्माएं हाथ से हाथ मिलाती हैं। परमात्मा कहता है आप बच्चे जो हैं आपस में जो स्नेही हैं, जो न्यारे और प्यारे संगठन में आए हैं, उनके विचार भी आपस में मिलने चाहिए, उनके संस्कार भी आपस में मिलने चाहिए।
जी।
ऐसे नहीं एक की विचारधारा अलग है, एक की विचारधारा अलग है, एक का संस्कार अलग है, एक का अलग है, एक कुछ बोल रहा है, दूसरा कुछ बोल रहा है।
हम्म।
परमात्मा कहता है जब मेरी राइट हैंड भुजाएं हो तो भुजाओं का संकल्प, बोल और कर्म सब समान होना चाहिए, अलग अलग नहीं हो। नहीं तो संस्कार भिन्नता होगी तो टकराव दिखाई देगा, विचार नहीं मिल रहे होंगे तो भी लगेगा कि ये कुछ कह रहा है, ये कुछ कर रहा है।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कहते हैं ये भी एक संस्कार मिलन, ये सच्चे स्नेही की निशानी है।
हम्म। बिल्कुल।
तो भुजा एक तरफ शक्ति की निशानी, दूसरी तरफ सहयोग की निशानी, तीसरी तरफ सच्चे स्नेह की निशानी।
जी।
और स्नेही आत्मा का मिलन सदा होता रहे, एक दूसरे से विचार मिला के चले, आपस में जो बोल रहे हैं वो बोल भी मिले, संस्कार भी मिले, तब कहेंगे राइट हैंड भुजाएं हैं।
बिल्कुल, व्यक्ति भी जब इंसान शरीर को भी देखें तो यदि हमारी नज़रें कुछ और हैं और कर्म कुछ और हो रहे हैं तो आपस में इसका मतलब कोऑर्डिनेशन ठीक नहीं है, कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा इसी से संबंधित कहते हैं कि जो बाप का संकल्प वह राइट हैंड का संकल्प होगा। बाप के व्यर्थ संकल्प नहीं होते, सदा समर्थ संकल्प यह निशानी है। जो बाप के बोल सदा सुखदाई बोल, सदा मधुर बोल, सदा महावाक्य हैं, साधारण बोल नहीं। सदा अव्यक्त भाव हो, आत्मिक भाव हो, व्यक्त भाव के बोल नहीं। इसको कहते हैं स्नेह अर्थात मिलन।
ये भी स्नेह की बड़ी अच्छी परिभाषा है। कौन से संकल्प होने चाहिए, किस प्रकार के बोल होने चाहिए। राइट हैंड बच्चों की ये सब निशानियां हैं। ऐसे नहीं है कि अगर हम बोल रहे हैं तो जो आया वो बोल रहे हैं।
जी।
परमात्मा जैसे बच्चों को सम्मान देते हैं, जैसे उनके बोल एक एक महावाक्य कहलाते हैं, उनके बोल दूसरों के उमंग उत्साह को बढ़ाते हैं, ऐसे ही राइट हैंड भुजाओं के संकल्प विश्व कल्याण के प्रति हैं, सर्व आत्माओं का भला हो उसके प्रति संकल्प हैं, और उनके बोल इतने मधुर हैं, सम्मानजनक हैं, अमूल्य हैं, जिससे बोलने से लोगों को लगे कि हमारे हैं, हमारे कल्याण के लिए सोचते हैं।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं राइट हैंड भुजाओं के स्नेह की निशानी ये भी है कि जैसे बाप के संकल्प और बोल हैं ऐसे उनके भी होंगे।
जी। परमात्मा कहते हैं कि ऐसे ही संस्कार मिलन, जो बाप के संस्कार सदा उदारचित, कल्याणकारी, निस्वार्थ, ऐसे विस्तार तो बहुत है, सार रूप में जो बाप के संस्कार वह राइट हैंड के संस्कार होंगे। तो चेक करो, ऐसे समान बनना अर्थात स्नेही बनना यह कहाँ तक है।
ये बहुत सूक्ष्म चेकिंग है।
जी।
हमें ये भी चेक करना चाहिए संकल्प, बोल और संस्कार, इन तीनों में समानता कहाँ तक आई है।
जी।
जैसे बाबा के संस्कार सदा कल्याण, सदा उदार दिल, बड़ी दिल, जिस प्रकार से उन्होंने हम बच्चों की पालना की, जो उनके निजी संस्कार थे, निराकार शिव बाबा के संस्कार नहीं कहेंगे, संस्कार हैं ब्रह्मा बाबा के। तो ब्रह्मा बाबा के अंदर जो ये भावनाएं रही, सदा उदारता की, बड़े दिल की, कल्याण की, रहम की, तो जब हम उनके समान बनते हैं तो यही स्नेह का प्रत्यक्ष प्रमाण है।
बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि चौथी बात भुजा अर्थात शक्ति, तो यह भी चेक करो कहाँ तक शक्तिशाली बने हैं।
संकल्प शक्तिशाली, दृष्टि वृत्ति शक्तिशाली कहाँ तक बनी है। शक्तिशाली संकल्प दृष्टि व वृत्ति की निशानी है। वह शक्तिशाली होने के कारण किसी को भी परिवर्तन कर लेगा। संकल्प से श्रेष्ठ सृष्टि की रचना करेगा, वृत्ति से वायुमंडल परिवर्तन करेगा, दृष्टि से अशरीरी आत्म स्वरूप का अनुभव कराएगा। तो ऐसी शक्तिशाली भुजा हो वह कमज़ोर हो। तो भुजाओं की शक्ति को आप थोड़ा स्पष्ट करके बताएं।
परमात्मा अपने राइट हैंड बच्चों की बहुत अच्छी अच्छी निशानियां सुना रहे हैं। वो शक्तिशाली होंगे, भुजाएं शक्ति का प्रतीक हैं और शक्ति कोई स्थूल में दिखाने की चीज़ नहीं है, लेकिन उनकी दृष्टि ऐसी होगी जिसमें एक आत्मिक भाव वो समाया हुआ होगा।
जी।
उनके संकल्प ऐसे होंगे जो नई सृष्टि के निर्माण के कार्य में आएंगे।
जी।
कहते हैं संकल्प से भगवान ने सृष्टि रच दी, तो ऐसे ही जो संकल्प उठेंगे उससे नई सृष्टि का निर्माण होता रहेगा।
जी।
उनकी जो वृत्तियां होंगी उससे नेगेटिव वातावरण भी चेंज हो जाएगा, पॉजिटिव में बदल जाएगा। तो परमात्मा कहता है ऐसी शक्तिशाली आत्माएं जिनकी दृष्टि, वृत्ति, संकल्प, बोल, व्यवहार सबसे सेवा हो, सबसे इस विश्व के परिवर्तन में सहयोग मिले, वो हैं बाबा के राइट हैंड बच्चे।
जी। हम्म। जी।
तो हमें चेक करना चाहिए सचमुच बाबा के समान मेरी दृष्टि है, मेरे बोल हैं, मेरे संकल्प हैं, मेरे संस्कार हैं। चेक करेंगे तो अपने आप को हम परिवर्तन कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड भी बाबा के राइट हैंड बन सकते हैं।
जी, और इसीलिए परमात्मा ने कहा कि अपने आप को जो हूँ जैसा हूँ वैसे जानो, क्योंकि अभी फिर भी स्वयं को परिवर्तन करने का थोड़ा समय है। अलबेलेपन में आकर के चला नहीं दो कि मैं भी ठीक हूँ, मन खाता भी है, लेकिन अभिमान व अलबेलापन परिवर्तन कराए आगे नहीं बढ़ाता है। इसलिए इससे मुक्त हो जाओ, यथार्थ रीति से अपने को चेक करो, इसी में ही स्व कल्याण भरा हुआ है।
ये भी स्व कल्याण की बहुत अच्छी विधि है।
जी।
कई बार हमारे अंदर कई कमजोरियां होती हैं लेकिन हम चला लेते हैं, कहते हैं चलता है, ठीक हो जाएंगे, समय आएगा।
जी।
तो परमात्मा कहता है या तो अभिमान है सूक्ष्म या अलबेलापन है।
हम्म।
अभिमान या अलबेलापन के कारण अपने आप को दिल खा रही है लेकिन परिवर्तन नहीं कर पाते।
जी।
इसलिए महसूस करके स्वपरिवर्तन करके स्वकल्याण कर सकते हैं। अगर गहरी महसूसता हो कि मुझे अपने आप को बदलना है, मुझे अपने आप को चेंज करना है, पहले अगर महसूस किया और अलबेलेपन में और अहंकार को छोड़ करके बहुत नम्रता के साथ स्वीकार किया, तब हम बदल करके अपना स्व कल्याण और विश्व कल्याण कर सकते हैं।
जी, परमात्मा कहते हैं कि स्वदर्शन चक्र अनेक प्रकार के माया के चक्करों को समाप्त करने वाला है।
माया के अनेक चक्र हैं और बाप उन चक्रों से छुड़ाकर विजयी बना देता है। स्वदर्शन चक्र के आगे माया ठहर नहीं सकती। वैसे पहले हमने भुजाओं की बात की और अब अलंकार है स्वदर्शन चक्र, इसको भी थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा कहते हैं कि माया के अनेक चक्र हैं, वो तो चक्र व्यूह है, उसने ऐसे व्यूह में सबको फंसाया हुआ है जो उससे कोई निकल नहीं सकता।
हाँ जी। जी।
लेकिन जो बच्चे स्वदर्शन चक्रधारी हैं, स्व का दर्शन करते हैं, अगर कोई ने परदर्शन किया, परचिंतन किया, परमत पर परपंच में चला गया, तो कभी भी माया के चक्कर से निकल नहीं सकता। इसलिए परमात्मा कह रहे हैं जो बच्चे स्व का दर्शन करते, स्वदर्शन चक्रधारी बन करके रहते हैं, वो माया के अनेक चक्करों से छूट जाते हैं।
जी।
नहीं तो कहीं ना कहीं माया अपने चक्कर में फंसाती रहती है।
जी।
इसलिए सदा स्व का दर्शन करते चलो।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि कैसे हम परमात्मा के राइट हैंड बच्चे बने। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि राइट हैंड बच्चे सदा परमात्मा के प्रत्येक संकल्प व बोल को कर्म में अर्थात प्रत्यक्ष जीवन में लाते हैं। परमात्मा ने कहा कि राइट हैंड बच्चों की विशेषता है कि वह सदा अपने तन मन धन से ईश्वरीय सेवा में सदा कार्यरत रहते हैं। परमात्मा ने कहा कि राइट हैंड बच्चों के संकल्प सदा समर्थ होते हैं, उनके बोल सदा सुखदाई और महावाक्य होते हैं और उनके संस्कार परमात्मा के समान सदा कल्याणकारी होते हैं। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, राइट हैंड की विशेषता, जो बाप के संकल्प, बोल और संस्कार होंगे वही राइट हैंड के होंगे। उनसे सदा शुभ और श्रेष्ठ कर्म होता है। वह संकल्प से श्रेष्ठ सृष्टि की रचना, वृत्ति से वायुमंडल का परिवर्तन और दृष्टि से अशरीरी आत्म स्वरूप का अनुभव कराएंगे। स्वदर्शन चक्र अनेक प्रकार के माया के चक्करों को समाप्त करता है। ज्ञान को स्मृति में रख, उसकी खुशी में रहो। खुशी अनेक प्रकार के दुख भुलाने वाली है। यथार्थ रीति से अपने को चेक करो, इसी में स्व-कल्याण भरा हुआ है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।